मैं Dr.Irsad Ali Khan, सहाचार्य राजनीति विज्ञान विभाग, राजकीय बांगड़ महाविद्यालय Didwana में कार्यरत हूँ। आज हम राज्य की प्रकृति और कार्य के उदारवाद, आदर्शवाद और मार्क्सवादी सिद्धांत का अध्ययन करेंगे, जिसमें पहले में हम उदारवाद का अध्ययन करते हैं। जैसे कि टी एच ग्रीन ने कहा है कि राज्य शक्ति नहीं वरन मानवीय इच्छा पर आधारित होता है। वास्तव में ऐसा प्रतीत होता है, परंतु प्रत्येक विचारक अपने अपने <clears throat> विचारक ने अपने अपने दृष्टिकोण के अनुसार राज्य का विचार किया, उससे उन लक्षणों से युक्त माना जो उसकी विचार प्रणाली के अनुसार होते हैं। उदाहरणतः समाजशास्त्री राज्य को एक सामाजिक तथ्य के रूप में मानते हैं, इतिहासकार इसको ऐतिहासिक विकास का फल मानते हैं, नैतिक दार्शनिक इसको नैतिक लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए एक संस्था मानते हैं, मनोवैज्ञानिक इसको एक ऐसा संगठन मानते हैं जो अपनी इच्छा भौतिक कानूनों के अनुसार प्रकट करता है, राजनीतिशास्त्री इसको एक ऐसी संस्था मानते हैं जो शांति और व्यवस्था हेतु बनी है और विधि शास्त्र इसको कानूनों की उत्पत्ति और कानूनी अधिकारों की रक्षा हेतु निर्मित एक संस्था मानते हैं। <clears throat> राजनीति विज्ञान में भी राज्य पर किसी एक परिप्रेक्ष्य में नहीं वरन विभिन्न परिप्रेक्ष्यों में विचार किया गया है। राज्य पर विभिन्न विचारकों द्वारा अलग अलग परिप्रेक्ष्यों और संदर्भों में विचार करते हुए विभिन्न सिद्धांतों और विचारधाराओं का प्रतिपादन किया गया है। इनमें से कुछ प्रमुख उदारवाद, मार्क्सवाद, आदर्शवाद, आदर्शात्मक सिद्धांत जिसे हम कहते हैं, लोक कल्याण का राज्य आदि। राज्य की प्रकृति, उद्देश्य और कार्यों के संबंध में प्रतिपादित इन विचारधाराओं को हम उदारवाद, जिसे हम सबसे पहले ले लेते हैं उदारवाद को। उदारवाद यानी लिबरलिज्म, उदारवादी विचारधारा अन्य विचारधाराओं की भांति निश्चित और क्रमबद्ध विचारधारा नहीं। उदारवाद ना तो किसी एक व्यक्ति के विचारों का परिणाम, ना ही यह विचारधारा किसी युग के साथ जुड़ी हुई है। वास्तव में यह कोई एक दर्शन नहीं है वरन अनेक विचारों का सम्मिश्रण है। यह एक जीवन दृष्टि, जीवन क्रम और मस्ती की एक प्रवृत्ति है जिसके अंतर्गत अनेक मान्यताएं, आदर्श और संस्थाएं हैं। ऐसी स्थिति में उदारवाद की व्याख्या स्वाभाविक रूप से एक कठिन कार्य हो जाता है। कुछ व्यक्ति उदारवाद को व्यक्तिवाद का पर्यायवाची मानते तो जो कि पूर्णतः सत्य नहीं। यद्यपि व्यक्तिवाद उदारवाद का अभिन्न अंग है, किंतु दोनों एक ही चीज नहीं है। जॉर्ज सेबाई ने लिखा है कि लगभग 1830 ईस्वी तक इन दोनों में कोई विशेष भेद नहीं था, क्योंकि उस समय तक ये दोनों विचारधाराएं व्यक्ति के जीवन में राज्य के हस्तक्षेप की विरोधी थी। लेकिन इसके बाद स्थिति बदल गई। ग्रीन जैसे उदारवादियों के द्वारा नकारात्मक स्वतंत्रता के स्थान पर सकारात्मक स्वतंत्रता पर जोर देते हुए कहा गया कि समाज सभी सदस्यों के कल्याण और विकास के लिए राज्य द्वारा समुचित सुविधाओं की व्यवस्था की जानी चाहिए। यदि जन कल्याण के इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए व्यक्तियों के जीवन में हस्तक्षेप करना या राज्य द्वारा व्यक्तियों के जीवन पर नियंत्रण रखा जाना आवश्यक हो तो राज्य ऐसा भी कर सकता है। प्राय लोकतंत्र को उदारवाद का नाम दे दिया जाता है, लेकिन यह भी सीमित अर्थ में ही सही है। आधुनिक लोकतंत्र बहुसंख्यक वर्ग की सत्ता में विश्वास करता है, लेकिन उदारवाद सामाजिक और राजनीतिक क्षेत्र में बहुसंख्यक वर्ग की अपेक्षा अल्पसंख्यक वर्ग के हित की रक्षा के प्रति अधिक जागरूक है। इस प्रकार उदारवाद लोकतंत्र से कुछ अधिक हो जाता है। उदारवाद परिवर्तन और प्रगति का संदेश देता है और व्यक्तिवाद और तथा लोकतंत्र भी इसमें शामिल है। <clears throat> मैकगवर्न ने इसी बात को इस दृष्टि को रखते हुए कहा, कहते हैं कि एक राजनीतिक सिद्धांत के रूप में उदारवाद दो पृथक तत्वों का मिश्रण है, इसमें इनमें एक लोकतंत्र और दूसरा व्यक्तिवाद है। लेकिन उदारवाद केवल यही नहीं है। व्यक्ति और राज्य के पारस्परिक संबंध के विषय पर अब तक दो प्रकार की विचारधाराओं का प्रतिपादन किया गया। इस प्रकार की विचारधाराएं <clears throat> राज्य को समस्त मानवीय जीवन का केंद्र और अपने आप में एक साध्य मानती है, लेकिन दूसरी श्रेणी की प्रतिपादन करती है कि व्यक्ति और राज्य में व्यक्ति ही साध्य है। उदारवाद द्वितीय प्रकार की इन विचारधाराओं का समूह है जो इस बात पर बल देता है कि समस्त मानवीय व्यवस्था का केंद्र व्यक्ति है, व्यक्ति ही है। राज्य, समाज और अन्य संस्थाएं इस व्यक्ति के कल्याण के साधन मात्र भी ही हैं और समस्त राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक व्यवस्था का निर्धारण व्यक्ति को केंद्र मानकर ही किया जाना चाहिए। उदारवाद के मूल सिद्धांत में हम कह सकते हैं कि उदारवाद एक विशाल नदी की भांति जिसमें बहुत सी छोटी नदियां मिलती हैं, उनमें से प्रवाह क्रम में बहुत सी शाखाएं और उपशाखाएं निकल निकल पड़ती है। उदारवाद के मूल सिद्धांत निम्न कह सकते हैं: मानव विवेक पर विश्वास, मानवीय विवेक पर आस्था। यानी उदारवाद विचारधारा का सर्वप्रमुख तत्व मानवीय बुद्धि और विवेक में मूलभूत आस्था है। यूरोप के विभिन्न देशों में मध्य युग के अंतर्गत ईसाइयत ने मनुष्य की बुद्धि को कठोर बंधनों में जकड़ रखा था। ऐसा माना जाता था कि चर्च के अधिकारी, विशेषकर पोप, शास्त्रों का जो अर्थ बतलाते हैं वही प्रमाणिक है कि लेकिन सत्रहवीं और अठारहवीं सदी में नवजागरण के साथ ही प्रमुख उदारवादी दार्शनिकों ने शास्त्रों के अंधानुकरण के स्थान पर स्वयं अपने विवेक के आधार पर सोचना प्रारंभ किया। जॉन लॉक और टॉमस पेन को ऐसे विचारकों में प्रमुख कहा जा सकता है। टॉमस ने तो समस्त रूढ़िवादियों को चुनौती देते हुए कहा कि मेरा अपना मन ही मेरा चर्च है। इस प्रकार उदारवाद इस बात में विश्वास करता है कि भावना पर विवेक को प्रधानता दी जानी चाहिए। उदारवाद ने इस दृष्टिकोण को अपना कर स्वतंत्र चिंतन को प्रोत्साहित किया, इतिहास और परंपरा का विरोध किया। उदारवाद मानवीय विवेक में विश्वास करता है और किसी भी ऐसे विचार, संस्था या सिद्धांत को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है जो बुद्धि संगत ना हो, चाहे वह कितना ही पुराना क्यों ना हो, चाहे उसे कितना ही पवित्र क्यों ना समझा जाता रहा हो। उदारवाद का विश्वास रहा है कि यदि प्रगति के लिए इतिहास और परंपराओं के प्रति विद्रोह किया जाना आवश्यक हो, विद्रोह अवश्य ही किया जाना चाहिए। लेकिन उदारवादी सदैव ही विद्यमान व्यवस्था के विरोधी नहीं रहे हैं और आज तो बहुत सीमा तक विद्यमान राजनीतिक और आर्थिक व्यवस्था को बनाए रखने के पक्ष में हो गए हैं।
मानवीय स्वतंत्रता की धारणा में विश्वास। <clears throat> उदारवादी विचारधारा के अनुसार मनुष्य जन्म से ही स्वतंत्र उत्पन्न होता है और स्वतंत्र उसका जन्मसिद्ध अधिकार और स्वतंत्रता का तात्पर्य यह है कि व्यक्ति के जीवन पर किसी स्वेच्छाचारी सत्ता का नियंत्रण ना हो, ऐसा वातावरण हो कि व्यक्ति अपने विवेक के अनुसार आचरण कर सके। उदारवादियों ने सदैव ही मानव जीवन पर निरंकुश सत्ता का विरोध किया है और वे राजनीतिक, आर्थिक, बौद्धिक और धार्मिक सभी क्षेत्रों में स्वतंत्रता का समर्थन कर रहे हैं। लास्की के शब्दों में स्वतंत्रता के साथ इसका प्रत्यक्ष संबंध है, क्योंकि इसका जन्म ही समाज के किसी वर्ग द्वारा अथवा धर्म के आधार पर प्राप्त विशेष अधिकारों के विरोध में हुआ था। व्यक्ति साध्य और समाज और राज्य साधन है। उदारवादी का मूल आधार व्यक्ति है, वे व्यक्ति को साध्य मानकर ही आगे बढ़ते हैं। उनके अनुसार व्यक्ति को भौतिक, व्यक्ति का भौतिक, बौद्धिक और आध्यात्मिक कल्याण उसकी रचनात्मक शक्तियों का विकास पूर्ण चीज है। समाज और राज्य तो साधन मात्र हैं, उसका, उनका महत्व उसी सीमा तक है जहां तक वे इस लक्ष्य की पूर्ति में सहायक होते हैं। समाज और राज्य कृत्रिम संगठन है। उदारवादी समाज और राज्य को प्राकृतिक नहीं वरन कृत्रिम मानते हैं। उनका विचार है कि इनका निर्माण व्यक्तियों के द्वारा अपनी कुछ विशेष आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए ही किया गया है। व्यक्ति अपने आप में पूर्ण है। समाज और राज्य का संगठन उनके द्वारा अपनी निश्चित योजना के अनुसार किया गया है और इस नाते व्यक्तियों को यह अधिकार प्राप्त हो जाता है कि वे समाज और राज्य के संगठन में अपनी आवश्यकता अनुसार संशोधन परिवर्तन का कार्य कर कर सके। व्यक्ति के प्राकृतिक अधिकारों की धारणा में विश्वास। उदारवादियों का विश्वास रहा है कि व्यक्ति के कुछ जन्मजात अउल्लंघनीय अधिकार हैं जिन्हें उनके प्राकृतिक अधिकार कहा जा सकता है। उनका कथन है कि अधिकारों की सृष्टि किसी मानवीय संस्था, समाज या राज्य द्वारा नहीं की गई है, वरन ये तो इन संस्थाओं के अस्तित्व के पूर्व में पूर्व से विद्यमान रहे और समाज तथा राज्य की उत्पत्ति इन अधिकारों की रक्षा के लिए ही हुई है। इस संबंध में लॉक का प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत विशेष प्रसिद्ध है, जिनके अनुसार व्यक्ति के मुख्य प्राकृतिक अधिकार जीवन, संपत्ति और स्वतंत्रता के अधिकार हैं। धर्मनिरपेक्ष राज्य का आदर्श यानी कि उदारवाद धर्मनिरपेक्ष राज्य के आदर्श में विश्वास करता है, जिसके अनुसार राज्य का कोई धर्म नहीं होना चाहिए। राज्य के द्वारा अपने सभी नागरिकों को पूर्ण स्वतंत्र धार्मिक स्वतंत्रता दी जानी चाहिए और धर्म के आधार पर अपने नागरिकों में किसी प्रकार का पक्षपात नहीं किया जाना चाहिए। वस्तुतः धर्मनिरपेक्षता का आदर्श उदारवाद की एक बहुत बड़ी then है। लोकतांत्रिक पद्धति का समर्थन। लोकतांत्रिक पद्धति का समर्थन उदारवाद का उदारवाद का अंतिम किंतु सबसे अधिक महत्वपूर्ण विचार कहा जा सकता है। उदारवाद का जन्म ही स्वेच्छाचारी शासन के विरुद्ध प्रतिक्रिया के रूप में हुआ है और लोक प्रभुता उदारवाद का मूल तत्व। उदारवादी विचारधारा के अनुसार सभी मनुष्य स्वतंत्र उत्पन्न होते हैं, इसलिए किसी को भी दूसरों पर उनकी सहमति के बिना शासन करने का अधिकार नहीं हो सकता है।
वे इस बात पर बल देते हैं कि व्यक्ति के अधिकारों की रक्षा का सर्वोच्च उपाय यही हो सकता है कि शासन की शक्ति स्वयं जनता के हाथों में हो और किसी व्यक्ति अथवा वर्ग विशेष की स्वेच्छाचारी ढंग से शासन करने का अधिकार ना हो। इसी उदारवादी विचारधारा विचार को अभिव्यक्ति देते हुए फ्रांस के मानवीय अधिकारों की घोषणा में कहा गया कि राष्ट्र ही तत्वतः संपूर्ण प्रभुत्व का स्रोत है। कोई व्यक्ति अथवा व्यक्तियों का समूह किसी ऐसे सत्ता का अधिकारी नहीं हो सकता जो राष्ट्र से ना प्राप्त हुई हो। शासकीय स्वेच्छाचारी का विरोध और कानून की प्रधानता का प्रतिपादन, यानी कि उदारवाद अपने स्वभाव से ही शासकीय स्वेच्छाचारी का विरोध करता है और इस बात का प्रतिपादन करता है कि शासन में व्यक्ति की नहीं वरन कानून की प्रधानता होनी चाहिए। शासक वर्ग भी इन कानूनों को मानने के लिए उतनी ही सीमा तक बाध्य होना चाहिए जितनी सीमा तक शासित वर्ग। यदि शासक वर्ग मनमानी करता है और जनता के हितों का ध्यान नहीं रखता तो ऐसी स्थिति में जनता के को अत्याचार शासन के विरुद्ध विद्रोह का अधिकार प्राप्त हो जाता है। लेकिन इसके साथ ही उदारवाद की धारणा है कि परिवर्तन हेतु शांतिपूर्ण और वैधानिक उपाय ही अपनाए जाने चाहिए। इस संबंध में सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी की इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति उनका आदर्श है। अंतर्राष्ट्रीय और विश्व शांति में विश्वास, यानी उदारवाद अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में राज्य की निरंकुशता को स्वीकार नहीं करता है और विश्व शांति और विश्व बंधुत्व के आदर्श का प्रतिपादन करता है। उदारवाद के अनुसार प्रत्येक राष्ट्र को सैन्य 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 शांतिपूर्ण प्रगति करना चाहिए, उसे अन्य राष्ट्रों की वैसी ही प्रगति में सहायता देनी चाहिए। उदारवाद के अनुसार राष्ट्रीय वैमनस्य की भावना को प्रोत्साहित नहीं किया जाना चाहिए और राज्यों के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय नैतिकता और सामान्य अंतर्राष्ट्रीय नियमों को स्वीकार कर लिया जाना चाहिए। राज्य के उद्देश्य और कार्यों के बारे में हम देखें तो उदारवाद को राज्य के उद्देश्यों कार्यों के संबंध में उदारवाद, जैसे कि राज्य के उद्देश्यों कार्यों के संबंध में उदारवादियों का सदैव एक ही दृष्टिकोण नहीं रहा है और इस संबंध में उन उसकी विचारधारा परिस्थिति के अनुसार विकसित होती रही है। इस संबंध में इस संबंध में उदारवादियों के प्रमुख रूप से दो रूप बतलाए जा, जा सकते हैं, परंपरागत उदारवाद, आधुनिक जनतंत्रात्मक उदारवाद। परंपरागत उदारवाद में जैसे कि मूल रूप से मूल रूप में उदारवाद का जन्म स्वेच्छाचारी शासन और व्यवस्था के विरुद्ध एक स्वतंत्र आंदोलन के रूप में हुआ था। परंपरागत उदारवाद का मूल तत्व स्वतंत्रता ही रहा। जॉन लॉक और स्टुअर्ट जॉन स्टुअर्ट मिल को इससे इस परंपरागत उदारवाद का प्रतिनिधित्व विचारक कहा जा सकता है। प्रोफेसर हॉबहाउस ने अपने उदारवाद शीर्षक ग्रंथ में परंपरागत उदारवाद के नौ मूल सिद्धांत बतलाए हैं जो इस प्रकार है। यानी हॉबहाउस ने बताए जो नागरिक स्वतंत्रता है, वित्तीय स्वतंत्रता है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता है, सामाजिक स्वतंत्रता है, आर्थिक स्वतंत्रता है, पारिवारिक स्वतंत्रता है, जातीय और राष्ट्रीय स्वतंत्रता है, अंतर्राष्ट्रीय स्वतंत्रता है, राजनीतिक स्वतंत्रता है। यानी कि नागरिक स्वतंत्रता का मतलब नागरिक स्वतंत्रता शासकीय स्वेच्छा का विरोध करती है और इसका कथन है कि व्यक्तियों पर व्यक्तियों का नहीं वरन कानूनों का प्रभुत्व होना चाहिए। वित्तीय स्वतंत्रता में जैसे कि मध्य युग में निरंकुश शासकों द्वारा अनेक बार जनता पर मनमाने कर लगाए जाते थे, अतः नागरिक चेतना के उदय के साथ इस बात पर बल दिया गया कि नागरिकों पर उनके प्रतिनिधित्व की इच्छा के बिना कोई कर नहीं लगाया जाए। यानी कि अठारहवीं सदी के अंत में अमरीकी स्वतंत्रता संग्राम की इसी प्रश्न को लेकर प्रारंभ हुआ था। उसका उनका प्रसिद्ध नारा था, बिना प्रतिनिधित्व के कर नहीं। व्यक्तिगत स्वतंत्रता, जैसे कि जॉन स्टुअर्ट मिल ने कहा कि यदि कि व्यक्ति को अपने जीवन के साथ तरह तरह के प्रयोग करने का अधिकार भी प्राप्त होना चाहिए, यदि उसके पा उसके इन प्रयोगों का समाज के अन्य व्यक्तियों पर विपरीत प्रभाव ना पड़े। सामाजिक स्वतंत्रता, यानी कि उदारवादी चिंतन में सामाजिक स्वतंत्रता का भी विशेष महत्व रहा है। सामाजिक स्वतंत्रता का अर्थ है यह है कि जन्म, संपत्ति, वर्ण, जाति और लिंग के आधार पर व्यक्तियों में कोई भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। आर्थिक स्वतंत्रता, आर्थिक स्वतंत्रता यानी परंपरागत उदारवादियों के संदर्भ में आर्थिक स्वतंत्रता का अर्थ यह है कि व्यक्तियों के आर्थिक जीवन और उनके द्वारा संचालित उद्योग और व्यापार में राज्य के द्वारा हस्तक्षेप नहीं किया जाना चाहिए। उदारवादियों की इस बात पर बल दिया गया कि आर्थिक क्षेत्र में राज्य द्वारा हस्तक्षेप की नीति पॉलिसी ऑफ लेसेस फेयर अपनाई जानी चाहिए, यानी कि राज्य के द्वारा व्यापारिक और औद्योगिक क्षेत्रों में मुक्त प्रतियोगिता के विचार को अपना लिया जाना चाहिए। यानी कि व्यक्तियों को आर्थिक क्षेत्र में संविदा की स्वतंत्रता प्राप्त होनी चाहिए और उन्हें अपने आर्थिक उन्नति के लिए संघ और समुदाय बनाने की स्वतंत्रता प्राप्त होनी चाहिए। पारिवारिक स्वतंत्रता, डोमेस्टिक लिबर्टी में, जैसे कि इसका अर्थ यह हुआ कि स्त्रियों को विशेष विवाह और संपत्ति के क्षेत्र में पुरुषों को समान अधिकार प्राप्त होने चाहिए। बच्चों को भी विशेष परिस्थितियों के अंतर्गत माता पिता के दुर्व्यवहार के विरुद्ध सुरक्षा प्राप्त होनी चाहिए। माता पिता को उनके शारीरिक, मानसिक, नैतिक विकास के लिए उत्तरदायी ठहराया जाना चाहिए। जातीय और राष्ट्रीय स्वतंत्रता, यानी कि विचारक जो है उदारवादी विचारक राष्ट्रों के आत्मनिर्णय निर्णय के सिद्धांत के प्रबल समर्थक थे और भौगोलिक और प्रशासकीय दोनों क्षेत्रों पर स्वशासन के सिद्धांत का प्रतिपादन करते थे। अंतर्राष्ट्रीय स्वतंत्रता, उदारवाद राज्य द्वारा दूसरे राज्य के विरुद्ध बल प्रयोग का विरोधी रहा है। राजनीतिक स्वतंत्रता में हॉब्स के अनुसार उदारवाद की यह सबसे बड़ी विशेषता और सर्वोच्च then थी कि राज्य के कार्यों में सक्रिय रूप से भाग लेने का नाम ही राजनीतिक स्वतंत्रता है। उसके इसके अंतर्गत ये चार चीज़ें सम्मिलित हैं। नागरिकों को अपने प्रतिनिधि चुनने का अधिकार, निर्वाचित होने का अधिकार, सार्वजनिक पद ग्रहण करने का अधिकार और राजनीतिक मामलों में समुचित जानकारी प्राप्त करने तथा उन पर स्वतंत्रतापूर्वक विवाद करने का अधिकार। इस प्रकार उदारवाद की राजनीतिक स्वतंत्रता लोकतंत्र के पर्यायवाची है।
परंपरागत उदारवाद के इन सिद्धांतों को दृष्टि में रखते हुए इससे बहुत कुछ सीमा तक व्यक्तिवाद का सहयोग इस दर्शन कहा जा सकता है। आधुनिक जनतंत्रात्मक उदारवाद का विकास यानी उन्नीसवीं सदी के मध्य तक उदारवाद परंपरागत रूप से प्रचलित रहा, लेकिन इसके बाद बदलती हुई परिस्थितियों के अनुसार उदारवाद के स्वरूप में परिवर्तन हो गया। 1960 तक अधिकांश उदारवादी लोकतंत्र और आर्थिक क्षेत्र में हस्तक्षेप की नीति के विश्वास करते थे, लेकिन इस समय तक परिस्थितियां कुछ तो परिवर्तित हो गई थी और कुछ तेजी से परिवर्तित होती जा रही थी। आर्थिक क्षेत्र में हस्तक्षेप की नीति को अपनाने के परिणाम निर्धन श्रमिक के वर्ग के लिए बहुत ही अधिक बुरे हुए थे और यह बात बहुत अधिक जरूरी हो गया था कि निर्धन व्यक्तियों के हितों की रक्षा के लिए राज्य द्वारा आर्थिक क्षेत्र में हस्तक्षेप किया जाए। इसके अतिरिक्त दूसरी बात यह थी कि ब्रिटेन उदारवाद का घर रहा है। ब्रिटेन में मताधिकार क्रमशः व्यक्ति व्यापक होते जाने के कारण किसी भी राजनीतिक दल ब्रिटेन के उदारवाद दल के लिए भी के लिए ये जरूरी हो गया था कि राजनीतिक प्रभुत्व प्राप्त करने के लिए निम्न वर्गों पर ध्यान केंद्रित किया गया। इस नवीन उदारवादियों द्वारा यह कहा गया कि निर्धन साधनहीन और अशिक्षित जनता द्वारा अपने हितों की रक्षा नहीं कर कर सकती और धन धनी मानी वर्ग अब उनके शोषण का प्रयत्न करता है। जनता के हितों के लिए सभी संभव कार्य सरकारी क्षेत्र में आ जाना चाहिए। इस दृष्टि से उदारवादियों ने राज्य द्वारा संचालित स्कूलों की व्यवस्था, मद्य निषेध, बच्चों और स्त्रियों के श्रम के अधिकाधिक नियमन, श्रमिकों के लिए क्षतिपूर्ति की व्यवस्था आदि का समर्थन प्रारंभ किया। इसके बाद उनके द्वारा इस बात पर बल दिया गया कि राज्य द्वारा व्यापार, वृद्धावस्था के लिए पेंशन योजना और बेकारी और बीमारी बीमा योजना के अपनाया जाना चाहिए। इस प्रकार उन्नीसवीं शताब्दी में के मध्य तक तो उदारवादी इस पक्ष में था कि राज्य का कार्य क्षेत्र संकुचित होना चाहिए, लेकिन इसके बाद उदारवादी द्वारा के द्वारा राज्य के कार्य क्षेत्र का कार्मिक वृद्धि का प्रतिपादन किया गया। उदारवादी विचारधारा का यह नवीन रूप थॉमस हिल ग्रीन के साथ प्रारंभ हुआ और इंग्लैंड का उदारवादी दल आज उदारवाद के इस रूप में विश्वास करता है। उदारवाद का यह नवीन रूप पूंजीवाद की अपेक्षा समाजवाद के अधिक समीप है। थॉमस हिल ग्रीन ने भी इस संबंध में कहा था कि ग्रीन को आधुनिक जनतंत्रात्मक उदारवादी विचारधारा का प्रतिनिधित्व विचार का कहा जा सकता है। उसके द्वारा राज्य का हस्तक्षेप पर बल देने वाले परंपरागत उदारवाद और राज्य के देवी स्तर प्रदान करने वाले हिगलवादी आदर्शवाद दोनों का ही अस्वीकार करते हुए औद्योगिक क्रांति से उत्पन्न परिस्थितियों को दृष्टि में रखते हुए जनतंत्रात्मक उदारवाद का प्रतिपादन किया। यानी कि उदारवाद को एक नया धार्मिक विश्वास प्रदान किया, उसे बदलती हुई परिस्थितियों में जनहित और जनतंत्रात्मक व्यवस्था के अनुकूल बनाया और उदारवादी उदारवाद का ही नवीन रूप प्रदान कर ग्रीन ने सर्वाधिकार के विरुद्ध उदारवाद के रक्षा का कार्य किया।
फिर भी उदारवाद की आलोचना हुई, यानी परंपरागत उदारवाद की तो लगभग उसी प्रकार से आलोचना की जिस प्रकार व्यक्तिवाद की आलोचना की गई, किंतु परंपरागत उदारवाद व्यक्तिवाद की ही भांति आर्थिक क्षेत्र में राज्य को हस्तक्षेपी नीति का प्रतिपादन करता है। लेकिन इसके अतिरिक्त भी उदारवाद की कुछ आलोचना की गई है। उदारवाद के इन आलोचकों में ब्रिटिश संसद के अनुदारवादी सदस्य एडमंड बर्क का नाम सबसे ऊपर लिया जाता है। एडमंड बर्क के अनुसार उदारवाद की प्रथम और गंभीर त्रुटि यह है कि उसके द्वारा इतिहास और परंपराओं को उचित महत्व प्रदान नहीं किया गया। परंपराओं के पीछे पीढ़ियों के अनुभव निहित होते हैं। अतीत में एकदम और पूर्ण संबंध तोड़ लेना ना तो संभव है, ना ही उचित। आज का जीवन बहुत कुछ सीमा तक भूतकालीन परिस्थितियों का ही परिणाम है। उदारवाद की आलोचना करते हुए कहा जा सकता है कि दर्शन में मानवीय वृद्धि मानवीय वृद्धि को बहुत अधिक महत्व प्रदान किया गया, जो कि अनुचित वास्तव मानवीय घटनाक्रम के निर्धारण में वृद्धि की है और अपेक्षा इस इच्छा और संयोग के द्वारा अधिक भोग लिया गया है। उदारवाद राज्य को एक कृत्रिम संस्था और समझौते का परिणाम मानते हैं, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। राज्य ना तो किसी समझौते के परिणाम स्वरूप उत्पन्न हुआ, ना ही कोई व्यावसायिक ढंग की साझेदारी है जिसे इच्छा अनुसार भंग किया जा सकता है। तथ्य यह है कि राज्य उच्चतम मानवीय गुणों के विकास और महानतम आदर्शों की प्राप्ति की में क्रियाशीलता एवं शाश्वत संस्था है। आदर्शवादी फांसीवादी विचारक भी उदारवाद की आलोचना करते हुए कहते हैं कि उदारवाद में व्यक्ति को जिस प्रकार की पूर्ण स्वतंत्रता देने की बात की गई है, वह तो मानवीय जीवन को एक प्रकार की पूर्ण अराजकता में परिणत कर देती है, कर देगी। समस्त समाज के विकास और सामूहिक जीवन की पूर्णता के लिए व्यक्तियों की स्वतंत्रता को सीमित करना नितांत आवश्यक है। मार्क्सवादी विचार के धारा के द्वारा उदारवाद की आलोचना की गई, जिसमें उदारवाद पूंजीवादी वर्ग के हितों का पोषण करता है और पूंजीवाद का सहायक दर्शन है। फिर भी इसका प्रभाव और महत्व है उदारवाद का, यानी कि इस दर्शन ने राष्ट्रों के इतिहास को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित किया है। इसने यूरोप के विभिन्न राज्यों का तथा अमेरिका के औद्योगिक विकास को अत्यधिक प्रोत्साहित किया। इसके परिणाम स्वरूप इन क्षेत्रों के निवासियों ने आर्थिक क्षेत्र में आश्चर्यजनक प्रगति की। इसके द्वारा मुक्त व्यापार पर बल दिया गया, जिसके परिणाम स्वरूप विश्व के विभिन्न देश एक दूसरे के समीप आए। एक विश्व बाजार का निर्माण हुआ। इसने धर्म और राजनीति को एक दूसरे से पृथक कर धर्मनिरपेक्षता का मार्ग प्रशस्त किया, जो आज के प्रगतिशील युग का एक बहुत बड़ा प्रतीक है। इसने विशेष अधिकारों पर आधारित पुरानी व्यवस्था का अंत कर स्वतंत्रता, समानता और लोकतंत्र का समर्थन किया। आज की संसदीय संस्थाएं और वयस्क मताधिकार के सिद्धांत इस उदारवादी दर्शन की देन है। इसने राष्ट्रीय आत्मनिर्णय निर्णय का सिद्धांत का समर्थन कर विभिन्न जातियों की राष्ट्रीय स्वाधीनता में महत्वपूर्ण योगदान दिया। उदारवाद की एक विशेषता यह रही है कि इसके द्वारा बदलती हुई परिस्थितियों के अनुसार सदैव ही अपने स्वरूप में परिवर्तन कर लिया गया है। यदि परंपरागत उदारवाद पूंजीवाद का सहायक दर्शन रहा है तो आज का उदारवाद समाजवाद के समीप है। इस प्रकार उदारवाद को लोकतंत्र, राष्ट्रीय स्वाधीनता और आर्थिक प्रगति का दर्शन कहा जा सकता है। पश्चिमी देशों पर उदारवाद के प्रभाव के संबंध में प्रोफेसर लास्की लिखते हैं कि पिछले लगभग सौ वर्षों की अमेरिकी सभ्यता को उदारवादी दर्शन की ही पूर्णता कहना अनुचित न होगा।
अभी इस अध्याय में इतना ही। इसके पश्चात हम आदर्शात्मक सिद्धांत का अध्ययन करेंगे, आदर्शवादी सिद्धांत का अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।